जब घर में आपके कोई हरी सब्जी ना हो और कम तेल वाली कोई डिफरेंट सब्जी आपको बनानी हो तो बिना पकौड़े को तले इस मूंग दाल पकौड़े की सब्जी को आप ट्राई करके देखिएगा। बहुत टेस्टी सब्जी बनके तैयार होती है और बहुत कम समय में बनके तैयार हो जाती है।
तो चलते हैं आज की इस रेसिपी को बनाने के लिए।
सब्सक्राइब बटन दबा के मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन ज़रूर दबाएँ ताकि आने वाले सभी लेटेस्ट वीडियो को आप सबसे पहले देख सकें।
सब्जी बनाने के लिए आधा कप मैंने धुली हुई मूंग दाल लिया था। एक घंटे के लिए इसे मैंने पानी में भिगो के रख दिया था। दाल यहाँ पे अच्छे से फूल गई है। अगर आप इसे नाखून से कट करके देखेंगे तो यह आसानी से कट जा रहा है। अगर आपने दाल को पहले से भिगो के नहीं रखा है और तुरंत ही आप इस सब्जी को बनाना चाहते हैं तो दाल को आप थोड़े से गुनगुने पानी में भिगो दीजिएगा। दस मिनट में दाल फूल के तैयार हो जाएगी। दाल को दो तीन पानी अच्छे से धो लें और इसका जितना एक्स्ट्रा पानी है उसे हटा दें। उसके बाद आप इसे मिक्सी के जार में डाल दें। इसी के साथ आप इसमें डाल दीजिएगा दो से तीन हरी मिर्ची और चार से पाँच छिली हुई लहसुन की कलियाँ। आधा इंच यहाँ पे मैंने अदरक का टुकड़ा लिया है। छोटे पीस में काट के डालिएगा ताकि ये आसानी से पिस जाए। जार का ढक्कन लगा के बिना पानी डाले आप इसे थोड़ा सा दरदरा पीस लीजिएगा। तो यहाँ पे दाल हमारी पीस के तैयार हो गई है। अगर आपको दाल को पीसने में दिक्कत आ रही है तो आप उसमें एक से दो चम्मच पानी ऐड कर लीजिएगा, लेकिन बहुत ज़्यादा पानी मत डालिएगा। और जार में लगभग एक चम्मच यहाँ पे मैंने दाल का पेस्ट बचा लिया है, इसका इस्तेमाल हम बाद में करेंगे। अब आपको यहाँ पे थोड़ा सा मेहनत का काम ये करना है कि इसे लगातार चलाते हुए फेंटना है लगभग तीन से चार मिनट तक। तो चाहे तो आप चम्मच से फेंट लें या फिर हाथ से फेंटें। इससे क्या होगा कि जो ये हमारा बैटर है अच्छा फ्लफी हो जाएगा और पकौड़े अच्छे सॉफ्ट बनेंगे। इसे फेंटते हुए मुझे यहाँ पे पूरे चार मिनट हो गए हैं और इसका कलर आप देख सकते हैं पहले से थोड़ा सा चेंज भी हो गया है, बैटर बहुत हल्का भी हो गया है। तो जब आप इसे फेंटेंगे तो आपको खुद ही समझ में आ जाएगा। हींग डाइजेशन का बहुत अच्छा काम करती है, तो आप यहाँ पे थोड़ा सा हींग ज़रूर ऐड करिएगा। स्वाद के अनुसार यहाँ पे आप नमक डाल दीजिएगा। मैं यहाँ पे एक चौथाई चम्मच नमक डाल रही हूँ और एक चम्मच ताज़ा बारीक कटी हुई हरी धनिया के पत्ते डाल के इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा। तो यहाँ पे पकौड़े के लिए हमारा बैटर तैयार हो गया है। इसे एक तरफ रख देंगे और चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस के लिए। सब्जी को बनाने के लिए यहाँ पे मैं सरसों तेल का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप चाहें तो रिफाइन या फिर घी का भी इस्तेमाल करके सब्जी बना सकते हैं। तड़के में यहाँ पे आपको डालना है एक छोटा चम्मच जीरा, बारह से पंद्रह काली मिर्च, चार से पाँच लौंग, थोड़ा सा दालचीनी का टुकड़ा और एक बड़ी इलायची को मैंने लिया था जिसमें से मैंने सिर्फ आधा तोड़ के डाला है क्योंकि बड़ी इलायची काफ़ी स्ट्रांग होती है। और दो सूखी लाल मिर्ची डाल के इसे अच्छे से भून लीजिएगा। तो यहाँ पे ये सभी साबुत मसाले भुन गए हैं। अब आप यहाँ पे एक बड़े आकार का कटा हुआ प्याज डाल दीजिएगा। गैस का आंच मीडियम कर दीजिएगा और प्याज को तब तक भुनिएगा जब तक कि ये हल्की सी सुनहरी ना हो जाए। जब तक इधर प्याज आपकी भुन रही है तब तक आप क्या करिएगा कि दो टमाटर, दो हरी मिर्ची, चार से पाँच लहसुन की कलियाँ और आधा इंच अदरक के टुकड़े को लेके इसका पेस्ट बना लीजिएगा।
प्याज भी हमारी हल्की सी सुनहरी हो गई है। तो अब हम क्या करेंगे कि प्याज, टमाटर, हरी मिर्ची और अदरक का जो हमने पेस्ट तैयार किया था वो डाल देंगे। गैस का आंच धीमा कर देंगे क्योंकि यहाँ पे हमें अभी कुछ सूखे मसाले ऐड करने हैं। डेढ़ छोटा चम्मच यहाँ पे आप धनिया पाउडर डाल दीजिएगा। आवश्यकता अनुसार हल्दी, मैंने यहाँ पे एक चौथाई चम्मच हल्दी डाला है। और दो छोटे चम्मच आप यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर डाल दीजिएगा। इससे सब्ज़ी हमारी बहुत ज़्यादा तीखी नहीं होती है, लेकिन सब्ज़ी में एक बहुत अच्छा कलर आ जाता है। तो अगर आपके पास हो तो आप इसका इस्तेमाल ज़रूर कीजिएगा। मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे तब तक पकाएंगे जब तक कि इसमें से तेल अलग ना होने लगे। मसाले यहाँ पे हमारे अच्छे से भुन गए हैं, मसाले का जो कलर है वो भी चेंज हो गया है और इसमें से तेल भी अलग होने लगा है। अब हम क्या करेंगे कि गैस बंद कर देंगे और मसाले को हल्का सा ठंडा होने देंगे। तो मसाला यहाँ पे ठंडा हो गया है। अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ आधा कप दही। दही को आप पहले अच्छे से फेंट लें, उसके बाद डालें ताकि दही की गिलठियाँ ना रहें। गर्मा गर्म मसाले में जब हम दही डालते हैं तो दही फट जाती है। तो मसाले को जब आप थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे उसके बाद दही डालेंगे तो दही आपकी बिल्कुल भी नहीं फटेगी। तो मसाले में जब दही अच्छे से मिक्स हो जाए उसके बाद आप दोबारा से गैस ऑन कर लीजिए और इसे लगातार चलाते हुए अभी आप तब तक पकाइए जब तक कि इसमें से तेल अलग होना शुरू ना हो जाए। तो दही अच्छे से मिक्स हो गई है और मसाले में से तेल भी अलग होने लगा है। तो गैस का आंच हम थोड़ा सा धीमा कर देंगे और एक दो मिनट इसे और पका लेंगे। इस सब्जी में पानी का इस्तेमाल आपको थोड़ा सा ज़्यादा करना पड़ेगा क्योंकि जब हम पकौड़े डालेंगे तो वो भी काफ़ी सारा ग्रेवी सोखेगा और ग्रेवी के साथ ही वो पकेगा। तो यहाँ पे मैंने पूरा दो कटोरी पानी डाला है और यहीं पे हम स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। मैंने यहाँ पे डेढ़ छोटे चम्मच नमक का इस्तेमाल किया है। गैस का आंच आप यहाँ पे तेज कर दीजिएगा ताकि फटाफट से ग्रेवी में अच्छा उबाल आने लगे। तो ग्रेवी में यहाँ पे उबाल आने लगा है। अब हम इसमें पकौड़े डाल देंगे। पकौड़े का जो साइज़ है वो आप अपने हिसाब से छोटा या बड़ा रख सकते हैं। जैसे ही हम पकौड़े डाल रहे हैं वो पानी के ऊपर तैर रहा है। इसका मतलब है कि पकौड़े का जो हमने बैटर तैयार किया है वो बिल्कुल परफेक्ट है। और हाँ, ग्रेवी में जब हम पकौड़े डालेंगे तब इसमें उबाल बराबर आते रहना चाहिए। उबाल नहीं आएगा तो ये जो पकौड़े हैं ये कढ़ाई के तले में जाके बैठ जाएंगे और टूट जाएंगे। तो गैस का आंच तेज़ रखिएगा और आराम आराम से एक एक पकौड़े डालिएगा। आज की इस सब्जी में हम बहुत ज़्यादा तेल का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, इसलिए हम पकौड़े को नहीं तल रहे हैं। अगर आप चाहें तो इसे तल के ग्रेवी में डाल सकते हैं, सब्जी का स्वाद और भी ज़्यादा अच्छा आएगा। पकौड़ों को ग्रेवी में डालने के बाद तुरंत आपको बिल्कुल भी नहीं छूना है। थोड़ी देर के लिए ऐसे ही इसे छोड़ देंगे ताकि ये ग्रेवी में अच्छे से सेट हो जाएं। और स्टार्टिंग में जार में हमने थोड़ा सा जो दाल बचा के रखा था ना, उसमें पानी डाल के वो दाल आप ग्रेवी में डाल दीजिएगा। ग्रेवी का जो टेस्ट है वो काफ़ी बढ़ जाता है और ग्रेवी अच्छी गाढ़ी भी बन के तैयार होती है। तो अब आप क्या करें कि इसे ढक दें और ढक के तेज़ आंच पे पाँच मिनट तक पकने के लिए छोड़ दें। तो यहाँ पे सब्जी को पकते हुए पूरे पाँच मिनट हो गए हैं। तो अब हम क्या करेंगे कि मीडियम आंच पे बिना ढके इसे पाँच मिनट और पका लेंगे, क्योंकि पकौड़े हमारे कच्चे हैं तो ग्रेवी के साथ ही ये पकेंगे।
जैसे जैसे सब्ज़ी हमारी पकती जाएगी, ग्रेवी गाढ़ी होती जाएगी। तो ग्रेवी की जो कंसिस्टेंसी है वो आप अपने हिसाब से थोड़ा सा पतला या फिर गाढ़ा रख सकते हैं। और पकौड़ों को यहाँ पे मैंने कट करके देखा, ये अच्छे से पक गए हैं। तो अब हम क्या करेंगे कि यहाँ पे थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर डाल देंगे। और हाँ, अगर आपने इसमें पानी कम डाल दिया है, काफ़ी गाढ़ी हो गई है सब्ज़ी, तो आप थोड़ा सा गर्म पानी करके डाल दीजिएगा। लास्ट में हम ताज़ा बारीक कटी हुई हरी धनिया के पत्ते डाल के मिक्स कर लेंगे, गैस बंद कर देंगे और चलते हैं इसे सर्व करने के लिए। आज की इतनी सब्जी में परिवार के 4 से 5 लोग बहुत ही आराम से खा लेंगे। तो रेसिपी को बनाने में अगर कोई भी समस्या है तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि मैं जल्द से जल्द आपके सवालों का जवाब दे सकूं। तो मैं चलती हूँ इसका आनंद उठाने अपने परिवार के साथ। आपका बहुत बहुत धन्यवाद अपना कीमती समय मुझे देने के लिए। मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ recipe mantra में। तब तक के लिए बाय बाय।